अब हम करेंगे question number 10 तो question number 10 क्या कहता है find the value of sine inverse sine 2 pi y 3 हमें यहाँ पे इसकी value find करनी है अब यहाँ पे एक चीज हम याद रखेंगे कि sine inverse का जो domain होता है वो हमारा होता है minus pi y 2 से pi y 2 तक मैं domain बोल रहाँ range होती है sine inverse की जो range है वो हमारी यह होती है minus pi y 2 से pi y 2 तो यहाँ पे हम sine inverse को sine के साथ इसलिए cancel out नहीं कर सकते क्योंकि 2 pi y 3 जो है 2 pi y 3 pi y 2 से बड़ा है यहाँ पे pi y 2 जो है वो छोटा है 2 pi y 3 से तो इसका मतलब यह हुआ कि इसकी range में यह नहीं आएगा है ना तो हम क्या करेंगे इसको इसकी range में पहले लेकर आएंगे तब हम यहाँ पे sine को cancel out कर सकते हैं तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे तो यहाँ पे हम क्या करेंगे इसको लिखेंगे sine inverse sine और इसको हम split कर देंगे इस तरह से pi minus pi by 3 तिक है यह हमारा इसके को ला जाएगा और यहाँ पे sine pi minus theta क्या होता है sine theta तो यह हो जाएगा sine inverse sine pi by 3 sine inverse से sine cancel out तो यह आ जाएगा pi by 3 और यह हमारा इसकी range में आता है तो यह हमारा answer हो जाएगा